हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। मेरा नाम है Devashish and this is an Ed Sharpener production. दोस्तों, अगर तीन चीजें एक साथ आ जाए, a pool of very talented people जिनको बहुत सारे स्किल सेट्स हैं, ऐसी बहुत अच्छी कंपनीज कि जो जिनको ये टैलेंट की ज़रूरत है, जो ये टैलेंट ढूंढ रही है, और बहुत बहुत powerful training and placement cell, TNP cell, और ये तीनों चीज़ें दोस्तों एक साथ आ जाती है IITs और NITs के placement Season में। हम आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं TNP cells of top IITs, top NITs और टीएनपी सेल्स कैसे काम करते हैं और आप इस चीज़ का कैसे फ़ायदा उठा सकते हो and how to make yourself into a very good opportunity pool and how to create chances for yourself. मैं इस वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा कि टीएनपी सेल में मेंबर बनने से आपको क्या-क्या फायदे मिलेंगे, तो ये वीडियो आखिरी तक देखना, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों कि टीएनपी सेल बेसिकली क्या काम करता है और कैसे काम करता है, ठीक है। आप सब बीटेक से हो, आपको पता है कि बीटेक के आपके कॉलेज में कोई ट्रेनिंग एंड placement सेल होगा। इस ट्रेनिंग एंड placement सेल मतलब टीएनपी सेल का काम ये होता है कि कंपनीज को कांटेक्ट करें, उनके एचआरस को, उनको इनवाइट करें कॉलेज में और उनको बोले कि हमारे यहाँ पे ऐसे ऐसे बच्चे हैं, इलेक्ट्रिकल, सिविल, मैकेनिकल, और हमारा ये ये रैंकिंग है कॉलेज का, वो इंप्रेशन से बताएंगे कि हमारा ऐसा कॉलेज है, वैसा कॉलेज है, आप, आप आओ और रिक्रूट करके लेके जाओ। नॉर्मली टायर 2 और टायर 3 कॉलेजेस में दोस्तों जो कंपनीज आती है वो सर्विस बेस्ड कंपनीज होती है, ठीक है। सर्विस बेस्ड कंपनीज का क्या मतलब है? वो बेसिकली सर्विस प्रोवाइड करती है लोगों को, तो वो जो कैंडिडेट्स में कौन से स्किल सेट्स देखती है, तो कम्युनिकेशन, पर्सनालिटी, ये सारी चीज़ें वो देखते हैं कि उन्होंने लीडरशिप पोजीशन करी है क्या, ऐसी कुछ चीज़ें। तो वो उनको ये नहीं इंटरेस्टेड रहता ज़्यादा कि ये सिविल का है, मैकेनिकल का है या फिर जो भी है। ऐसी कौन सी कंपनीज आप बता सकते हो? कॉग्निजेंट, एक्सेंचर, टीसीएस, एटसेट्रा। तो ये सारी कंपनीज मास रिक्रूटर्स होती है दोस्तों, मतलब ये एक बार आती है और कई सारे बच्चे उठा के लेके जाती है। लेकिन जब ये आती है तो ये कंपनी के पास लेवरेज होता है, ये बोलती कि हमें, हम आएंगे तब आएंगे, हम इस डेट आएंगे, उस डेट आएंगे। तो वो आते हैं, बेचारे बच्चे वेट कर रहे होते हैं कि आ जाएंगे, कल आएंगे, और एकदम टेंशन में होते हैं वो एकदम, भैया ऐसे, मतलब, आ, उनका बहुत टशन होता है कंपनीज का जब आते हैं टायर 2 टायर 3 कॉलेजेस में, उनको लगता है वो बॉस है। लेकिन दोस्तों कंपनी के पास जब लेवरेज होता है तब स्टूडेंट लोगों का ज़्यादा फायदा नहीं होता। वो जो कंपनी है उसमें बेचारों को जाना पड़ता है, और कई सारे कॉलेजेस का ये भी रूल होता है कि एक कंपनी में सिलेक्ट हो गए तो बाकी नहीं हो सकते फिर आप। तो IITs और टॉप NITs में दोस्तों कंडीशन थोड़ी अलग है। यहाँ पे प्लेथोरा ऑफ अपॉर्चुनिटी है। क्यों? यहाँ पे दोस्तों कंपनीज फाइट मार रही होती है कि मैं पहले दिन आऊंगा, मैं पहले दिन आऊंगा, मैं पहला स्लॉट से लेके जाऊंगा। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि यहाँ पे बहुत टैलेंटेड बच्चे अगर वो दूसरे कंपनी में चले गए तो अपना नुकसान है। तो दोस्तों यहाँ पे लिटरली नेगोशिएशंस होते हैं packages के बारे में।
आप बोलोगे कैसे? तो ये जो टीएनपी सेल्स होते हैं ना दोस्तों, तो टीएनपी सेल का यहाँ पे काम ही ये है कि कंपनीज को बुलाए और उनको स्लॉट्स दे अलग-अलग। ऐसे कॉलेजेस में क्या होता है, एक दिसंबर को वगैरह Placement Season वगैरह शुरू हो जाता है। Placement Season में जीरोथ डे, फर्स्ट डे बहुत इंपॉर्टेंट डे कहलाते हैं, जहाँ पे बहुत बड़े-बड़े packages मिलते हैं लोगों को और बहुत अच्छी-अच्छी कंपनीज आती हैं, बहुत अच्छी कंपनीज एंड देन बहुत टैलेंटेड पूल ऑफ पीपल, वो सब मिलता है यहाँ पे और बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज क्रिएट होती है। और ऐसी जगह पे टीएनपी सेल निगोशिएट कैसे करता है कि आप दस लाख पैकेज दे रहे हो, ठीक है, आप थर्ड डे, थर्ड डे नहीं चाहते, दूसरे दिन आना चाहते हो तो पैकेज बढ़ा लो, तो वो फिर पंद्रह लाख करना पड़ता है उनको। तो लिटरली कंपनीज अपना पैकेज दस लाख पंद्रह लाख ऐसे बढ़ा देते हैं without thinking too much, because just उनको अच्छा टैलेंट चाहिए। Now that is a different part दोस्तों, कि आप खुद उस, खुद को उसके लिए रेडी कैसे करना है, कि आपको वो टैलेंटेड इंसान बनना है कि जिसको कंपनी चाहती है। उसके बारे में हम अलग से बात करेंगे, लेकिन I am talking about the opportunities that you are going to get, and there are going to be so many opportunities. Now the question is core and non core companies. Product based companies जो होती है, जिनको एक्चुअली कुछ स्पेशलाइजेशन चाहिए, जो आप कोर कंपनी कहते हो, तो वो भी कंपनीज काफी होती है, लेकिन पूरे इंडिया में ही ऐसी कंपनीज कम है। तो वो जाती कहाँ होंगी? वो टॉप इंस्टीट्यूट्स में ही जाती होंगी। और टॉप इंस्टीट्यूट्स में जब वो जाती है तो यही सोच के जाती है कि मैं कुछ दस लोग, मेरे को दस लोग चाहिए तो मैं इस कॉलेज में, इस IIT में जाऊंगा, उस IIT में जाऊंगा, एक दो एक दो लोग उठा के लेके जाऊंगा। So you have to be ready for such times. But ये कंपनीज IITs में आती है, so there is a chance that the core company will be there and you will be eligible for it. Now if you are in an interdisciplinary department, अभी क्या करना है? बेसिकली हर डिपार्टमेंट से टीएनपी सेल में एक एक मेंबर होना चाहिए और ये होता है। तो aware yourself with this. TNP cell में core committee करके एक स्टूडेंट लोग की कम्युनिटी भी होती है, मतलब कमेटी होती है, and then there is, wait let me just readjust the camera, and then there is that, uh, representative from each department. दोस्तों तो मैं ये बात कर रहा हूं, if you are from interdisciplinary department, अगर आपका रिप्रेजेंटेटिव टीएनपी सेल में है, अगर कोई कंपनी आती है तो then that representative is very critical कि वो कंपनी आपके ब्रांच को अलाउ कर दे, और ये सब हो सकता है। प्रोसेस ये चलती है दोस्तों कि कोई एचआर को अगर आपने फोन कर लिया कि हमारे यहाँ पे ऐसे ऐसे, मतलब IIT का तो लेवरेज है, कंपनी भी फोन करती होगी और कंपनी तो बिल्कुल इंटरेस्टेड होती होगी फोन करने के बाद, अच्छा टीएनपी से IIT दिल्ली से बात कर रहे हो, हाँ हाँ बिल्कुल हम आएंगे, ऐसा वैसा। लेकिन जब वो अपना रिक्वायरमेंट बताते हैं तो ऐसा नहीं बोलते कि सिविल के चाहिए हमको या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स के चाहिए या फिर इंटरडिसिप्लिनरी के नहीं चाहिए, ऐसा नहीं बोलते वो। वो एक ब्रॉडर एरिया बताते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल वो ये नहीं बोलेंगे सिविल मैकेनिकल, वो बोलेंगे हमको स्ट्रक्चरल का जिनको नॉलेज है वो सब बच्चों, बच्चों के जैसे टेस्ट लेने, इंटरव्यू लेना है। तो स्ट्रक्चरल के बच्चे मतलब जो सिविल का भी हो सकता है नॉलेजेबल पर्सन, कोई मैकेनिकल का हो सकता है, किसी इंटरडिसिप्लिनरी डिपार्टमेंट में हो सकता है।
तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है अगर आप इंटरडिसिप्लिनरी से हो। आपके रिप्रेजेंटेटिव को बस कोर कमेटी को ऐसे पटाना है, बस ये बताना है कि अरे भैया हमारे इंटरडिसिप्लिनरी में भी यार दस बच्चे सिविल के हैं तो उनको भी अलाउ कर दो। यार टीएनपी सेल का ऑब्जेक्टिव क्या होता है? टीएनपी सेल का ऑब्जेक्टिव हमेशा यही होता है कि ज्यादा से ज्यादा बच्चे प्लेस हो जाए। तो वो ऐसा नहीं कहते कि नहीं नहीं इस इंटरडिसिप्लिनरी डिपार्टमेंट को हम अलाउ नहीं करेंगे। भैया क्यों नहीं करेंगे, बिल्कुल करते हैं। Now if you are in a core committee, TNP cell की कोर कमेटी कुछ दस एमटेक बच्चों से बनते हैं जनरली। मैंने एक दोस्त से बात की, उन्होंने बोला कि उसके टाइम दस लोग थे एमटेक के जो कोर टीम में थे, और उनका काम क्या था, यही था कि कंपनीज को कॉल करो, कंपनीज को बुलाओ, और कंपनीज आ जाती है दोस्तों IIT दिल्ली के नाम पे। तो वो लिटरली सबको, जैसे कोऑर्डिनेटर्स को बोलते थे, मेंबर्स को बोलते थे कि आप जहां जो जो कंपनी को जानते हो वहां का अगर कोई भी कॉन्टैक्ट आपको मिल गया तो उनको हम टीएनपी सेल IIT दिल्ली के तरफ से कॉल करके इन्वाइट करेंगे, और कंपनीज भी IIT दिल्ली के नाम पे आती है दोस्तों, ठीक है। तो ये चीज समझ लो। उसके बाद जो कोर कमेटी होती है वो पैकेजेस खुद से, मतलब ये बच्चे कर रहे होते हैं, जो नेगोशिएशंस होता है ना कि मैं पहला स्लॉट देता हूं आपको और फिर आपको मैं पैकेज बढ़ा, आप पैकेज बढ़ा लो, ये सारे बच्चे कर रहे होते हैं, ये कोई प्रोफेसर नहीं कर रहा होता। एक प्लेसमेंट कोऑर्डिनेटर होता है जो हेड होता है प्लेसमेंट सेल का, उनके पास भी कई सारे डिसीजंस होते हैं, लेकिन एचआर तो ब्रॉडर एरिया बताते हैं और सबको अलाउ करना, पैकेजेस निगोशिएट करना, ये सारी चीजें टीएनपी कोर कमेटी में होती है। और इसलिए it is very beneficial if you get to, uh, like have that experience of TNP cell of your institute. अभी यार सबसे बढ़िया चीज तो ये भी है इसमें कि अगर आप टीएनपी सेल में होते हो ना तो आपको ये पता होता है कि कौन सी कंपनी आने वाली है, ठीक है। मतलब IITs में भी ऐसी चीज है कि अगर एक कंपनी में आप प्लेस हो गए तो आप दूसरे कंपनी में नहीं जा सकते। But if you are in TNP cell, आप मेंबर भी हो या फिर आप कोर कमेटी में हो, तो आपको ये पता होता है कि कौन सी कंपनी किस दिन आने वाली है। तो अगर आपकी ड्रीम कंपनी उसमें है, IIT जैसी जगह पे ये सब सोचने का आपको मौका मिलता है कि मैं ड्रीम कंपनी में ही जाऊंगा, तो you can actually get to wait for such companies कि मैं चलो इस कंपनी में मेरा हो भी रहा है तो मैं नहीं बोलूंगा इसको और आगे वाले कंपनी में जाऊंगा। तो दोस्तों इस चीज में बहुत सारा दम है कि अगर आप टीएनपी सेल में होते हो तो आपको बहुत ज्यादा लेवरेज होता है। You can manipulate packages, you can actually invite a lot of companies. आप खुद की तो मदद कर ही रहे हो दोस्तों इसमें, मतलब आप खुद के डिपार्टमेंट को अगर अलाउ करवाते हो ना किसी पर्टिकुलर कंपनी में, आपको कुछ नहीं करना होता, आपको बस बोलना होता है कि मेरे ये जो इंटरडिसिप्लिनरी डिपार्टमेंट है इनको अलाउ कर दो, यहाँ पे ये बच्चे, इतना बोलने का काम होता है बस रिप्रेजेंटेटिव को। तो रिप्रेजेंटेटिव भेजो, ensure that you have one representative in TNP cell and ensure he is working well. अगर वो नहीं काम कर रहा तो खुद जाओ। तो ये सब आप टीएनपी सेल में या फिर मेंबर्स आप खुद बन सकते हो।
And I am telling you ये बन के बहुत फायदा है। इन जनरल Placement Season कैसे चलता है और Placement Season की तैयारी कैसे करें, ये सारे वीडियोस हम बनाएंगे धीरे धीरे। Placement Season को थोड़ा टाइम है, लेकिन ये सारी जो कोर कमिटीज होती है फिर टीएनपी सेल में जिन्होंने काम किया, इनके साथ बातें करना अभी से शुरू करो। मैं मेरी तरफ से आपकी पूरी मदद करूंगा, लेकिन remember in the IITs and in the old NITs there is plethora of opportunities. Don't worry, ये तो आप कह ही नहीं सकते कि मेरे को अपॉर्चुनिटी नहीं मिली। बहुत सारी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। You just need to cash in and you need to be ready for when it comes. ठीक है, ऑल द वेरी बेस्ट। आपको कुछ भी डाउट्स हो तो नीचे लिखिए, ठीक है, I will be there to answer your doubts. इस पे भी सीरीज बनाऊंगा मैं अलग से, इस पे इंटरव्यू भी लूंगा। एंड, uh, मिलेंगे जल्दी ही एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए ज्ञान पीते रहिए।